हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एकदम खस्ते करारे नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे एकदम कम तेल में बनाएँगे। इस नाश्ते को आप चाय या फिर अचार किसी के साथ भी खा सकते हैं और बनाना भी काफ़ी इजी है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए हमें लेना है एक कप चावल का आटा। मेज़र आप कटोरी से भी कर सकते हैं। अब इस चावल आटे में डाल देना है नमक, साथ में ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच कच्चा जीरा। कच्चा जीरा से अच्छा फ्लेवर आता है। और एक चौथाई चम्मच अजवाइन। अब इसमें कुछ कटी हुई सब्जियां डालेंगे। तो सबसे पहले ये आधा गाजर को हमने एकदम छोटे में कट किया है। एक टुकड़ा शिमला मिर्च, इसको भी हमने एकदम छोटे में कट किया है। थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया, आधा चम्मच कटा हुआ अदरक डालेंगे। अदरक से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और ये और टेस्ट को उभारता है, तो ज़रूर से डालें। अब इसमें डालना है कच्चा आलू। कच्चा आलू को हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया और पानी में डाल दिया। यदि पानी में नहीं डालेंगे तो काला पड़ने लगेगा। तो बस इस तरह से पानी से निकाल के आलू को डाल देना है। कच्चा आलू डालने से एकदम मुलायम और सॉफ्ट बनता है, इसीलिए डाल रहे हैं। अब इन सभी चीज़ों को स्टार्टिंग में सूखा ही इस तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें पानी डालेंगे। ज़रूरत के हिसाब से पानी डालना है। अब सभी चीज़ अच्छी तरह से सूखा मिक्स हो गया है तो इसमें आधा गिलास पानी डालेंगे। पानी डाल के मिक्स करना है। अब सभी चीज़ अच्छी तरह से मिक्स हो गया, आप देख सकते हैं थोड़ा सा गीला ही है। आप इसे थोड़ा देर के लिए रख देंगे ना तो ये और ज़्यादा सूख जाता है, पानी पानी सोखता है चावल आटा। तो अब क्या करेंगे, इस चावल आटे को एक कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। अब इसमें डाल देंगे जो हमने बैटर रेडी कर रखा है ना चावल आटे का, उस बैटर को। बस अब इस तरह से मिक्स करते जाएंगे और पकाते जाएंगे चावल आटे को। तो अभी थोड़ा सा ये दिख रहा है चावल का आटा और गीला दिख रहा है, पकने के बाद ये इसकी क्वांटिटी भी बढ़ जाएगी और एकदम ड्राई हो जाएगा। जैसे ही चावल आटा का पानी अच्छी तरह से सूख गया, उसके बाद इसका कलर भी चेंज हो गया। कलर चेंज होने के साथ साथ ये डो के फॉर्म में आ गया है और ये थोड़ा सा सख्त भी हो गया है। तो बस अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे कि ये गर्म में ही अच्छी तरह से पक जाए। अब 10 मिनट हो गया, 10 मिनट में ये गरम से पक भी गया है और थोड़ा सा ठंडा भी हो गया है। तो अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हमने इस मिक्सचर को एक बाउल में निकाल लिया है तो हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। तेल नहीं लगाएंगे तो हाथ में ही चिपकेगा। तो बस इतना गर्म है कि हाथ से मतलब ये हम छू पा रहे हैं, उतना गर्म में काम करना है। यदि बहुत ज़्यादा ठंडा कर देंगे तो ये सॉफ्ट नहीं बनेगा, एकदम सख्त हो जाएगा। तो बस ये डो के फॉर्म में आ गया है। इस मिक्सचर को हमने दो पार्ट में कर लिया है। तो बस अब इसे बेलना है। हल्के हल्के हाथ से बेलें, प्रेशर ज़्यादा नहीं डालें क्योंकि चावल आटा रहने के कारण आसानी से बेला जाता है, बेलने में कोई परेशानी नहीं होती। बस इस तरह से हाथ से स्क्वायर में करते हैं।
गोल नहीं बेलना है। अब इस तरह से हमने स्क्वायर में कर लिया है तो जो साइड का पार्ट है, जो अच्छी तरह से दिख नहीं रहा है स्क्वायर में तो एक्स्ट्रा पार्ट को निकाल देंगे इस तरह से कट करके। निकालने के बाद फिर से लोई बना के इसे बेल लेंगे। अब इसे स्क्वायर पीसेस में हम कट कर लेंगे इस तरह से। अब इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। यदि चाकू में हल्का सा चिपके तो आप तेल लगा सकते हैं चाकू में। अब देखिए इस तरह से सारे पीसेस को निकाल लेंगे और इस तरह से हल्के हल्के हाथ से चिकना कर देंगे, क्योंकि आलू रहने के कारण ना बाहर निकल जाता है काटने के बाद। अब सारे पीसेस को हमने हाथ से हल्का हल्का चिकना कर दिया है। तो चलते हैं फिर अब इसे शैलो फ्राई करेंगे। शैलो फ्राई करने के लिए एक पैन में दो चम्मच तेल डालेंगे। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। यदि कम तेल खाना पसंद करते हैं तो इसी तरह से पैन फ्राई कर लें। अब एक एक पीस करके इस तरह से डाल देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम में ही इसे सेकना है। अब सभी को एक एक बार करके पलट लेंगे। आप देख सकते हैं एक साइड बहुत ही अच्छी तरह से कलर आ गया है गोल्डन, दूसरे साइड भी इसी तरह से सेक लेना है। अब सारे पीसेस अच्छी तरह से गोल्डन कलर के हो गए हैं तो अब इसे निकाल लेंगे। हमने एकदम लो फ्लेम में इसे सेका है तो ये ऊपर से एकदम क्रिस्पी है और निकाल के बाकी का भी सेम इसी तरह से सेक लेंगे। अब ये सारा चावल आटे का नाश्ता बन के रेडी हो गया है। तो आज इस नाश्ते के साथ मैं अचार सर्व कर रही हूँ। आप सिर्फ इसके साथ ग्रीन चटनी या आम का अचार खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट। मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ कि ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।